मैं यतिना सिंगानन सर्श्वती अगले सुक्रवार 17 जूर 2022 को इसलामिक किताबों को लेकर पुरान और इसलाम के बारे में जो लिखी हुई किताबे हैं इसलाम मुसल्मानों की उनको लेकर जुम्मा की नमाज के बाद सुक्रवार की नमाज के बाद दिल्ली की जामा मसित जा चाहता हूं कि जिस बातों के लिए वो हम पर संसर्तन से जुदा का पत्वा देते हैं वो सारी की सारी बाते उनके अपनी किताबों में लिखी हुई है एक पाखंडी और एक ऐसा ख़बीस जो अपने आपको महंत और पुजारी बताता है दासना देवी गाजियाबाद का रहने वाला ये नरसिंग घानन्द सरस्वती जिसका नाम लेना भी मुझे गवारा नहीं है महज यहाँ पर उसकी चुनाती को मैं जवाब देने के लिए नाम ले रही हूँ आज ख़बीस ने फिर से एक वीडियो अप्लोड किया फेस्बुक पर और चुनाती देता है इसी की तरफ से तारीख का एलान भी होता है यह हम सबको बुलाता है 17 जून 2022 को दिल्ली की जामा मस्जिद में आएगा और नभी पाक सलिल्लाई अले आले वाली वसल्लम के मुतालिक इसके पास जो कुछ भी मवाद मौजूद है वो हकीकत जिसको कह रहा है वो बताने के लिए आएगा मैं स्विकार करती हूँ इंशालला 17 जून 2022 जुम्य के दिन दिल्ली की जामा मस्जिद में मुफ्ति सल्मान अजहरी भी जरूर पहुचेंगे इंशालला वो इंतजार करेंगे इस लोम्री का गुफा से निकलने का एक बात याद रख अगर तुम नहीं आया और बहाने बाजी की तो फिर समझा जाएगा तो खुद नाजायज बाप की अउलाद है और इसको आज सिर्फ हीरो गिरी के लिए हिंदू को मुर्क बनाने के लिए इस तरह की हरकते करता है उस खबीज के बच्चे को मैं कहती हूँ बार बार अगर तुने नभी पाक से लिए आले आले वाली वसल्लम की शान में गुस्ताखी की तो अब मुसल्मान खामोश नहीं रहेंगे अमन को नुकसान हो सकता है और मैं हुकूमत से भी गुजारिश करती हूँ इस जालिन के गले में तुमने पट्टा नहीं राला तो हिंदूस्तान का माहौल बिगर जाएगा और अगर सत्रा जून तक ये बाहर रहा और आने की जशारत करता रहा तो मुफ्ति सल्मान अजहरी भी जरूर वहां पहुचेंगे और दुनिया को ये दिखाया जाएगा किसकी जारा इज्जत है मेरे नभी की इज्जत ना कम कभी हुई ना होगी रहेगा यूई उनका चर्चा रहेगा पर ये खाक हो जाए जल जाने वाले लियाजा मैं यहां तमाम लोगों से कहती हूँ आप मुझे हिंदुस्तान वाले बाहर वाले सब सुन रहे हैं सब देख रहे हैं तो सुने इस खबीज के बच्चे ने कहा ये दिल्ली की जामा मस्जिद 2022 17 जून को जुमा के दिन आने वाला है हम भी देखते हैं ये आता है या नहीं आता जो एतराज तुझे तेरे बाप यहूदियों से मिली है इसायों से मिली है और जो बाहर मुलकों से एतराज मेरे नभी किशान में मिली हुई है वो सब हमें पता है मुफ्तिस सालमान अजहरी दोजार वाईज सग्वाइज गी तारीक को उस पाखंडी का इंतजार करेंगे और दन्या को बताएंगे देखनी है है हश्र में इजट रसूल अला की और इस काहिनात में भी देखनी है इज्जत रसूल इल्ला की नाजरी इस वीडियो को जद जद शेयर करें